Hello, welcome to my channel anganwadi Saheli ICDS. Hello friends, मैं आपकी आँगनवाड़ी सहेली। आज हम जानेंगे कि pmmvy की second installment कैसे fill करें। जितने भी हम pmmvy के Form भरते हैं फर्स्ट बेबी चाइल्ड के, तो उसकी फर्स्ट installment के लिए तो सभी ने रजिस्ट्रेशन किया होगा, जिसके कि कुछ बेनिफिशरी के थ्री थाउजेंड रुपीज़ आ भी गए होंगे। अब जो उसके बाकी की installment जो बची है टू थाउजेंड की, वो हम कैसे fill कर सकते हैं। और साथ ही मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे यूट्यूब चैनल anganwadi saheli ICDS को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके प्लीज़ मुझे बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसे लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम pmmvy की साइट खोलकर अपनी आईडी को लॉगिन करेंगे। जैसे कि मैं लॉगिन ऑलरेडी कर चुकी हूँ, तो आप भी प्लीज़ अपनी आईडी को लॉगिन करिए। अब उसकी टू थाउजेंड की installment है, हम वो कैसे fill कर सकते हैं, ये चलिए मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले थ्री लाइन पर हम टिक करेंगे जो लेफ्ट में आपको शो हो रही है। अब जो सेकंड ऑप्शन है डाटा एंट्री, इसको ओपन करेंगे। इसमें जो थर्ड ऑप्शन है update child birth and immunization detail, इस पर हम टिक करेंगे और इसके अंदर देखेंगे कि हमारे कोई बेनिफिशरी शो हो रहा है या नहीं हो रहा। अब इसमें मेरा एक बेनिफिशरी जो है शो हो रहा है। अब इसकी actual date of child birth not provided है, immunization detail are partially filled और फुल्ली फिल्ड, ये भी पार्शियली फिल्ड है। अब एक्शन में जाकर हम एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट पर खुलते ही एक न्यू पेज खुलेगा। ये देखिए, इसमें बेनिफिशरी का नाम, आधार नंबर, उसकी एलएमपी और उसकी एएनसी डेट आपको शो हो जाएगी, क्योंकि वो हमने फर्स्ट Form में fill कर चुके हैं। अब इस जो उसकी डिलीवरी हुई होगी, जो उसका बच्चा जिस डेट को पैदा हुआ होगा, उसकी actual date of child birth हमें यहाँ पे भरनी है। ये मैं आपको भर के दिखाती हूँ कैसे भरनी है। ये देखिए, आप उसका ईयर सेलेक्ट करके मंथ को सिलेक्ट करेंगे और फिर उसकी डेट को fill कर देंगे। अब उसके बाद है number of children born in this pregnancy. अब जो उसकी प्रेगनेंसी के दौरान, डिलीवरी के दौरान जो जितने भी बच्चे पैदा हुए हैं, जैसे कि किसी के एक, किसी के ट्विंस भी बच्चे होते हैं, अगर एक बच्चा हुआ है तो हम एक पे टिक करेंगे। अब type of institute of child birth, जो बच्चे का बर्थ है वो कौन सी जगह हुआ है, जैसे कि anganwadi centre, government hospital, home, other, private hospital या ट्रांसिट, जो भी आपको ऑप्शन सिचुएबल लगे उस पर आप टिक करेंगे। जैसे कि इस बेनिफिशरी का जो बच्चा है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हुआ है तो मैंने गवर्नमेंट हॉस्पिटल पर टिक सिलेक्ट किया है। अब इसके बाद name of institute of child birth, अब इसमें उस हॉस्पिटल का जो है हम नाम fill करेंगे। अब उसका है फर्स्ट चाइल्ड जेंडर, उस चाइल्ड का जेंडर क्या है, मेल है तो मेल पर टिक करेंगे, फीमेल है तो फीमेल पर टिक करेंगे। अब उसके बाद ये आ रहा है availed benefit under JSY, उस पर नो टिक है क्योंकि उसको जेएसवाई की कोई बेनिफिट नहीं मिला है। अब उसके बाद है was vaccination recorded on MCP card. अब जो बच्चे का और मदर का एमसीपी कार्ड होता है उसमें बच्चे का जो टीके का पेज होता है जहाँ पर बच्चे का इम्यूनाइजेशन होकर डेट fill की जाती है, वो रिकॉर्डेड है तो येस पर टिक करेंगे, नहीं है तो नो पर। अब उस बच्चे का एमसीपी कार्ड पर रिकॉर्ड है तो उसको येस पर टिक करेंगे।
अब उसके जो वैक्सीनेशन गिवन हो चुके हैं, वैक्सीनेशन एट बर्थ, इस पर टिक करा। अब जो उसके बर्थ के टाइम पर जो BCG plus hepatitis B plus OPV zero उसको लगा होगा तो वो वाली हम डेट भरेंगे। ये देखिए ऐसे। अब उसके बाद वैक्सीनेशन ऑन सिक्स वीक, जो बच्चा डेढ़ महीने का हो जाता है उसके डेढ़ महीने पर जो पेंटा फर्स्ट और जो बाकी के टीके लगते हैं वो वाली डेट टिक करेंगे, इस पर टिक करके वो वाली डेट को हम मेंशन करेंगे। ये देखिए जो उसको डेढ़ महीने पे जो इंजेक्शन लगा था हम उसके एमसीपी कार्ड से देख लेंगे और वही एक्चुअल डेट हमने इसमें फिल करनी है। अब उसकी जो ढाई महीने पर जो इंजेक्शन लगा होगा पेंटा सेकंड और उसके साथ जो लगते हैं इंजेक्शन, वो वाली डेट हमको यहाँ पर फिल करनी है। अब उसके बाद जो उसके थर्ड साढ़े तीन महीने वाला जो इंजेक्शन लगता है पेंटा थर्ड, वो वाली डेट हमें यहाँ पर वैक्सीनेशन ऑन फोर्टीन वीक पर टिक करके वो वाली डेट भरनी है। ये डेट चेंज नहीं होंगी, इसलिए प्लीज़ आप बिल्कुल ध्यान से भरिएगा क्योंकि ये बाद में एडमिट एडिट नहीं हो सकती हैं। अब इसके बाद जब हम सारी डेट फिल कर देंगे, एक बार और ऊपर से अपना Form को चेक करेंगे कि हमने सारी डिटेल जो है ठीक भरी है या नहीं भरी। अगर ठीक नहीं भरी है उसे तो ठीक कर लेंगे और अगर ठीक भरी है तो इसको सबमिट कर देंगे। ये record has been updated successfully. और ये देखो बेनिफिशरी यहाँ से चली भी गई है। ये देखिए अब इसमें ये बेनिफिशरी जो है शो नहीं हो रही है, मेरी ज़ीरो हो गया है। ऐसे हम ये 2000 के लिए second installment को ऐसे भरेंगे। होप मेरी वीडियो आपको समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप कोई एडवाइस और सजेशन देना चाहते हैं या फिर कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको वो पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.